वेल्कम गाईज, अगला टोपिक है, को फूड प्रोडक्शन फाउंडेशन टू दे विच्छों, मीट कुक्री, यूनी टू दे विच फर्स्ट टोपिक मीट कुक्री है, आउ असी मीट एंड मीट कुक्री बारे जान दे हैं, साब तो पहला तुछी स्क्रीन देख रहे हैं, मीट हुन्दा किया, रेफर्स टू दी एडिवल फ्लेश ओफ एनिमल, यह हुन्दा या, जेड़े एनिमल दे फ्लेश असी खा सकते हैं, उसनू मीट केया जान दा या, जेड़े फूड दे तोर दे उत्ते एनिमल फ्लेश मीट के आ जान दा है, जो मीट दी कॉम्पोजिशन्स की और दी एंदा कि वर मीर्ड बन दा या 50 पर सें्ट पानी हुन्दा céu ś iPad dai वनी पर सेंट प्रोटीन हुन्दा लेत इंट्रा मस्टलग मस्कुलर फैट वक ओच लिए्ष गीड Two carpet अंधरुन्नी फैट 2.5 परसेंट होचे फैट हुं दिया ते कार्बोहाइड्रेट्स होदे वेचे 2.3 तुसी याद कर लेना मीट जे वेचे वाटर प्रोटीन कला फैट कहा सकते हुं ते कार्बोहाइड्रेट्स हेतों मीट बन दाया मीत 1.3 तहां दे हो डे एडल जे वाइड्रेट्स कर तूसी स्क्रीन दय तो ये ढ़ना घरारिया होगा थो तरयर मीट की हुं दा हुं $елен depends on the concentration of myoglobin in Muscle fiber मसल फाइबर देवेची जड़े हुँ देया माई गलॉबी नहीं देया थीक है वह तो एरा कलर डपेंड कारता कि यह रेड आ जा वाइट हा थीक है जदो माई माई गलॉबीन हुँ देया वह एक्सपोस्ज जू देया ऑक्सिजन रेडिस ने नाल ते ओक अपियर हुँ दाया ठीक है so redness depends on species animal age and narrow muscle fiber यह डपेंड करता है रेडिस कलर किनना रेडिस होएगा एनिमल दी एज दे होते ठीक है ते ओधे जड़े मसल फाइबर हों दे या ओधे डपेंड करता है रेड़ मीट थे बचे केड़े जीव हों दे या beef, wheel, lamb, mutton थे कारा बीफ इए रेड़ मीट इना तुम मिल दा या beef, wheel, lamb, mutton थे कारा बीफ अब आओ असी white meat बारे देखते हैं white meat may also refer to any lighter colored meat जदा red is नहीं होंदा है lighter color होंदा है उन्हों white meat गया जानदा है It is believe that white meat is healthier than red meat केंदे यह साबित हो चुका है कि जड़ा white meat होंदा है और red meat तो ज्यादा healthy होंदा है ज्यादा होचे nutrition value ज्यादा होंदिया red meat तो तो एदिया एग्जेंपल से केडिया केडिया ने pork, poultry, game, fish and shellfish एदिया एग्जेंपल ने white meat दिया So next difference तरहांदे जड़े animals होंदे यह पॉक नू पिग भी क्या जानदा beef जड़ा होंदा है, cow, cattle, chevron, goat, lamb, lamb, mutton टे शीप जड़ा जड़ा होई जड़ा होई, विदा मटन बांदा है, करा भी करा बाउन भी केंटिया ठीक है Different animals different different form मिल दाया ठीक है स्ट्रक्चर ओफ मीट सो मीट दा स्ट्रक्चर जेड़ा अगी फोटो वेच भी है गाया सो पहला इत्थो मैं दास दिनना या लीन टीशू ठीक है जेड़े एक जा एक तो बाद मसल्स हुं देया विच इज मेड आप चू मैनी बंडलों मसल्स फाइबर तो बने हुं देया त पैरेलल दे वेच लगे हुं देया ठीक है एस्ट्रेच नी हो सकते हैं के चिट्टे कलर देया ते जेड़ा एडिसंट्रीगेट इन होट वाटर देवेच इना नूव डिस्टाइल किता जांदा इलैस्टिन जेड़ा यालुष पोर्शन हुं दाया एटेंडर आइज नी हो एक मर्षाली तिस्वधों ब्रोटिंडी परसेंट जिड़ा प्रोटिंड मस्व तीशू दिए डिया तंडर्स जड़ी फैटेन इस अब आप बीफ ताहनू स्क्रीन दे उते नजर आ रहे होएगा तो इदे तर्स तुसी देख पाऊंगे हिप सिर लोएन लोएन हे ठावाला काट फ्लैंक मुझे अगली साइड तीया ठीक है रिब चंक ब्रिक्स ब्रिस्कट शैंक ठीक है किन्ने किन्ने परसेंट गड़ा मीट है ना तो निकल दा ओ भ और अगया प्रिक्स ब्रिक्स्तर यडि या शैंक हो तैन दें पांची परसेंट है चंक ठाई परसेंट रिब बारा परसेंट लोएन नोव परसेंट ते सिरलोएन सात परसेंट है इतो टो मीट जेड़ा मिलदा आ या अब वीफ दे कट लिखाएगई बीफ इस दी मीट ओफ डुमेस्टिक नेचिर केटल यूजली ओवर बारा मन्त ओफ एज ठीक है बीफ जेड़ाया वह बारा मन्त को उपर आली केटल तो मिल दाया एक ब्राइट चैरी रेड इन कलर हुंदाया तेक एरे मेंचे वाइट फैट हुं दिया केल नों क्लाक्टिव नेम फोर व्र डॉमेस्टिकेटर्ड ऑप्चिंथ भी क्या जानता है नुदिकाइब क्लेक्टिव नेम जिड़ा केटल जाया तो केटल्स अर क्लासिफाइड एज बूल्स कैल्वस काउज स्टीयर्स है कैटल्स जिए डी क्लासिफाइड केता जान teeth इंहों वूल्स कैल्वस काउज स्टीयर्स, ठीक वील की होन धाया, जेड़े आथे तो 16 मिने अंदर गेड़े होंदे, उन्नु कैल्बस होन धे या, गेलबस अंदर धी, एज ओफ नाइन मंथ नौ मीने दे अंदर-अंदर जेडे हुँँदे ए लाइटर इन कलर दे हैं न भीफ तो थोड़े लाइट कलर दे हुँदे या इन अधा फ्लेवर जादा हुँदा या बीफ तो एटेंडर जल्दी हो जान दे जिडें वील हुँदे है ठीक है एव वील वील्दा दस्यागिया वील्दा की हमदा सिस्टम देख लोग वेराइटी मीट्स, ओर्गन मीट्स, स्वीट बेड्स, लीवर, हाट, किड्नी, टंग, वी, वी, लेंबेड, फोर कर देख, ट्राइप देख, इनर लाइनिंग ओफ दी, स्टोमेच ओफ रुमिनेट, जेख अनिमल देख, चिंग्यम देख, अनिमल देख, पाट जेख सी चु अधर इनाड हुन देख, पोक, बीफ, ब्लड हुन दा, ये चीजियां देख, चिटरलिंग्स हुन देख, बोडी देवेचे, इंटेस्टाइन्स हुन देख, बेसिक बीफ कट, बेसिक बीफ कट, देख, हैड, चंक, रिब्स, शोट लॉइन, रंप, राउंड, हिंड शैंक बेसिक बीफ कट आए, आसक दा क्वेस्टन की बेसिक बीफ कट लिखो, तुसी ये लिखने हो दा, हैड हुन दा है, चंक कट, रिब्स, शोट लॉइन, रंप, राउंड, हिंड शैंक, शोट प्लेट, फ्लैंक, देख, बिक्स आ देखो, पॉक दा कट दिखाया गया है, आण, बेरली, लॉइन, लेग, हैं brush, बाइ, कट ओफवा, पॉप दीया, हैम थे बैक्न, ठीक है, हैम जैड है कट होन दा है, स्मॉप देख दा कुट हूंद हिआ बैक्न हिए, च स्मॉप कमकी किता जा सकते है, बैकन हिए, पॉप जैड हूम दा हिखो निकल दा अनों सेम एज पोक कारकस बेसी करसा गया हो ही हेड़ पिकनिक जॉल बलेड रोस्ट फोर सेंक स्पेर रिब्ज हैम सेंक फोट पिकनिक सॉल्डर ते साइड बैले चेंज इन मीट अफटर दैथ मरं तो बाद उना वज की चेंज़ जोंदे मसल से प्लाइंट शॉफ्ट जयल लाइक स्टिकी इमिडेरली अफटर दैथ त्या सॉफ्ट हो जान्द होने मसल जेडेने स्टिकी यह ज्यली वर्गी हो जांदेने 1 कंट तो अगर फ्यू मिनेट्स तो एक केंटे ताक हो तो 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 जान दे आओ ठीक है फ्रीज फ्रीजिंग तो बाद उन्हों ट्रेंड राइज किता जा सकता है उस वेले उन्हों कुक करना बदिया रेंदा है मतलब कहा है यहा कि मरंतों बाद उसे वेले नहीं उसनु तो के उसनु चंगी तरह कुछ टाइम देलाई राख के फेर उस तो बा भीड़नाल चाहिएँ लिए आप मार्केट फोर्म्स मीट घड़े हुन दे या फ्रेश मीट हो गया चिल्ड मीट फ्रोजल मेट एडे मार्केट के वसी नहीं मिल देयां फ्रेश मीट हूंद है उसे बेले दिन देया चिल्ड मेट चोवी कंटे फ्रेज्ज राख के दिन दे गाँके शोगर का सपाइसे का अनों किया दे लिह चाहिए हं दों केंड मेट केड़ा हों दा इट टा जानदा केंड मीट डाई ड्राइड मीट ड्राइय हं देया जना चोपाणी मत अ है effekt की पहिंदाया. कोकिंग मीटा था एफेक्ट की पहिंदाया. दोज Kingdom दे. स्रेंकेज मतलब की त्वड़ा जा जड़ा मीटा वे शुंकर ना सुरू हो जानताया. जो दो उस नो पकाया जान्दा थे प्रोटीन देचे डिक्रीजमेंट होंदी, प्रोटीन देच लग लपनेंदे या, पकाओने ना, इसकर के ये मीड नो शही मात्रा देच सही तरिके ना पकोना चाहिँदा या, उड़ी फैट मेल्ट हो जान्दिया, फैट जेडि येडि मा पाणी खतम हो लाग बना दे या जड़ी हीट और कोलेजन वोदे कनवर्ड कार दिन दिया जेलिटेन वेची ठीक है वो कदू कर दिया जड़ी हीट पाई जांदी और कोलेजन हो जेलिटेन बना दिन दिया लोंग कोकिंग डेबलब बैटर फ्लेवर फ्लेवर सुरी तो लोंग कोकिंग दा मतलब एक मीट नू हमेशा हलकी गया थे जाला समय ले पकाये जाना उदे नालकी उन्दा होडी होली करके टेंडराइस दुन्दा जेदि वजना हो मीट दा टेस्ट भी होंता है इस करके इंफ्लिउंसिंग फ्लेवर फ्लेवर इस ड्यू तो डिकॉंपोजिशन ओफ प्रोटीन एंड ऑक्सिडेशन ओफ फैट बिल्कुल सॉल्टीनेस एंड स्वीटनेस ओफ दी ब्लड के हैं तो पाव यहा कि प्रोटीन दी डी कॉंपोजिशन जदो हुं दी है ठीक है फैट दी जो दो ऑग्जीडेशन हुं दी है उस भीले फ्लेवर निकल दाया बलड जेड़ा हुं दाया और सॉल्टीनेस एंड स्वीटनेस हुं दिया ओधे ब्लड देवेच हुं दिया हुदे दी इस्तिनेस नो फ्लेवर ओफ एनिमल इस फैक्टर बाए हां और पेंड कर दाया फ्ल और अनिमल इस स्ट्रोंग व्लेवर जे जाला पन्हान आया ओधा फ्लेवर स्ट्रोंगर फ्लेवर वेच होईगा ठिकन सैकें मोर एक्सरसाइज मीट है तफर मीट जेड़े जारा एक्सरसाइज करने वाले एनिमल जे जारा एक्सरसाइज करते होना था मीट थोड़ा तफर हुन थाया ठीक है कि दी मोर वेराइड वेरीड ओफ दी फीड दी मोर डिस्टिनिक्स्तिव इट्स फ्लेवर सेम एज है कि जिद्धा फीड उन्हों पाई जावेगे उद्धा दाही फ्लेवर आऊगा तो फीड ते भी डेपेंड करदाया किद्धा दा फ्लेवर ओडाया जो शिक्स स्टेज ओफ डॉनी नैस दी वेरी रेड जूस ब्लड सोफ्ट जली लाइक है रेड वेचे आगया डॉनी नैस दे वेचे रा रेड पोर्शन ओफ मीट इस समाल अराउंड इस पिंक ब्राउन आउटर सर्फेस जूसर जार रेड हुन दिया मेडियम रेड वेच की ह जानी है निएक आटी होंदा वैसे स्टोरेज ओफ मीट नू के दा स्टोर करना चाहिए है चैक पर चेज एस सून एज इट अर्ट थिक सब्सक्राइब सु fed to go to use the properly dot ठाइटल टिससी सब्सक्राइब नि उहां उनुंग करना हागया become शो का ग來ला हाच का या झे सबेंदे। कनो यहां हमनु कर यहां । बेलकुल और कैं दा मत्लभ इंग कि रेप जीड़ा टाइटली ना करो बाट एयर वी ओड़ेश लोज ना हों दो क्योंकि ओ इन्हीं वेट्स कर दिया बैक्टीरिया दी ग्रोथ नू वेक्यूम्ड पैग्ड मीड अंटेल इट इस रेडी तो जूज उन्हीं देर ओपन ना करो जिनीदेर थाक यूज नहीं करना है एन के चैक करते रहाँ खोल के ओपन करना चाहिए यहनों स्टोर करना चाहिए टेंपरेचर 32 डिगरी तो 36 डिगरी फेरा हैट्स ते यहनों मीड स्टोर के जानता है कि स्टोर फ्रेष्मीट ती कोल्ड़ी स्टी पार्ट ऒफीरेथकर जानता है जसान थन बोवहवजारिच Works क जयूज रेफ्रेजरेटर फ्रेचमीज असे नहीं स्टोर केंं में करता है किया रहन फ्रेट्स सेट्रा पार्छल फेराइट्स देसर और फिक् मेत रहं दाया, ground meat और वराइटी मीट are more perishable than other meat, use them within 1-2 दें दीना, बच ग्राउंड मेट नो यूज कर लिया जान दाया, perishable उन्नी ते रहं दीना, एक तो दें देना, बच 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 तो उना नो रेफ्रीजेट करना तुपा उस पहले क्योर करके रखना चाहिदा सर्व करना तो पहला मीटनू जो तक रेडी करना है ठीक है लेबल से ओला लेडा लेबल लगा होंदा है ओ केंदा या की अगर लीव देम दी ओरिजिनल रेपर से केंदे कि अगर तुसी सर्व कारता है अगर तुसी यूज कार नहीं हो ते उसनों वसे तरह करके बांद करके जड़ा राख दवो निते ओरिजिनल रेपर दीवेचो दे रहन दो ठीक है फ्रीज मेट फॉर लोंगा स्टोरिस ठीक है जीरो डिवर फैसे थारा डिवर से अरगर तुसी जयारा समय तक स्टोर करना फे थारा डिवर सेल्सियल ठीक है जयारा कर सकते हो for keeping quality, maximum quality बना ये रहख खंदेलाई, you can freeze luncheon, meat, hot dog out ham, up to 2 month तक ham नो store कार सकुझे है, hot dog नो store कार सकुझे, ठेक है, ground meat नो तेन मी ने तक store किता जा सकादा, शेम ने तक pork नो store किता जाता, न ना लेंब नो store किता जा सकादा, बीफ नो एक साल ताक स्टोर किता जा सकता है प्रिंसीपल ओफ कोकिग तो इंप्रूबव इत्ट पैलेटिविल्टी क्वालीटी प्रिंसीपल से दांप प्या कोकिग दे टैंडर सनूं जड़ा ओझे इनक्रीज करना थीक्वेश वेच लाश्टी न आज़ां दिया आ जान दिया तेंडराइज्ड टाफ मीट्स ते कट मेकनिकल मेरिनेटिंग मेकनिकल अनू बीट करना स्लाइस करना मेरिनेटिंग अनू मैरिनेट करना जिवे बिन घर बेच लेहमन देच गिता जानता है यूज और प्रोटेकलाइन टेंडेस्ट या टेंडराइजद मीट पापाया तो जड़ा मेरिनेशन निकट लिए नों पैपेन केंदिग अनू ब्रोमीन फ्रोम पाइनेपल घर चुझे केंदिया उनू अनू श्लाटर करके कुछ समय दे लाइस ये तो चारज चौबी घंटि जोनों टैंग दैता जांदा है ठीक है ओननों एजिंग यंद है स्टोर करेंता जानदा जिनु एजिंग हैं अपर बादों कोजें आकोजे समेढ तक जोड़ो मीट कटसे नूँ आसे लिक्वेड देवाचे करनेया ठीक है ओधे वह जोड़ो जानेया प्रोटीन्स दी क्वागुलेशन जड़िया ओबर हो जान्दिया जोड़ो मीट नूँ लिक्वेड देवाचे कुक करनेया तो एस आथा मीट वाला चैप्टर